चलिए नमस्कार, एक बार फिर आपका MGCI के माध्यम से चलने वाली आईएमपी टेस्ट सीरीज में मैं आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। आज हम लोग अपने इस लेक्चर में गुणोत्तर श्रेणी geometric progression it means GP के कंसेप्ट कंप्लीट कर लेंगे। देन इसके बाद फिर हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आप देख रहे हैं बहुत छोटे-छोटे वीडियो लेक्चर में हम लोग अपने ऑलमोस्ट कंसेप्ट कंप्लीट कर रहे हैं, आपको बहुत बेनिफिट भी इसका मिल रहा है, है ना। ये कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि बहुत सारे बच्चों का इससे साल जो हो सकता है कि बर्बाद हो सकता था एक या दो नंबर कारण, वो भी बच जाए। तो ये हम लोग अपनी जिम्मेदारी समझ के कर रहे हैं, समय बहुत विपरीत है, आप लोग भी इसका फ़ायदा लेवें। और जैसे कहीं ना कहीं हम जिम्मेदारी किसके लिए समझते हैं, आपके लिए, वैसे आपको भी जिम्मेदारी ज़रूर अपने माता-पिता के लिए भी समझना चाहिए, आपको अपना बेस्ट देना चाहिए ताकि आप उनके सपनों को साकार कर सकें। हमारी आपके साथ शुभकामनाएं सदैव रहेगी। चलिए तो फिर हम प्रारंभ करें। आइए, तो यहाँ आपको एक क्वेश्चन दिया है, किसी गुणोत्तर श्रेणी का पांचवां पद तीन, तब प्रथम नौ पदों का गुणनफल प्राप्त कीजिए। मतलब एक GEOMETRIC PROGRESSION है, उसकी जो फिफ्थ टर्म है उसकी वैल्यू थ्री दी है, कौन से टर्म की, फिफ्थ, एंड हमको नाइन्थ टर्म का प्रोडक्ट पता करना है, टोटल नंबर ऑफ टर्म नाइन है, उसका प्रोडक्ट पता करना है, है ना। तो ये हिंदी इंग्लिश दोनों हुआ। क्या बोला इंग्लिश में मैंने, आपको कौन सी टर्म दी है, आपको दी है फिफ्थ टर्म, जिसकी वैल्यू क्या है, थ्री है, टोटल नंबर ऑफ टर्म नाइन है और उनका प्रोडक्ट अपने को पता करना है। ये इंग्लिश हो गया उसका। बहुत सिंपल है, एक कंसेप्ट मैं आपको बताना चाहता हूं, आओ ध्यान देना, है ना। वो कंसेप्ट कब <clears throat> अप्लाई होगा, वो ट्रिक कब अप्लाई होगी, आप उसके ऊपर ध्यान देना। सबसे पहले आप मेरे क्वेश्चन का जवाब दीजिए। यहाँ टोटल नंबर ऑफ टर्म, कुल पद कितने हैं, <clears throat> तो नौ पदों का गुणनफल मतलब नाइन टर्म टोटल है। तो यदि कोई हमसे पूछे कि पदों की जो संख्या है कुल वो कितनी है, नौ है। तो यहाँ एक पॉइंट अपने माइंड में रख लेना, जो मैं लॉजिक आपको बता रहा हूं वो तभी एप्लीकेबल होगा जब पदों की संख्या हिंदी में यदि हम कहें तो विषम हो और इंग्लिश में कहें तो total number of term even ना हो के ऑड हो। बोले सर ऐसा क्यों है, विषम या ऑड में ही क्यों लगता है? मैं आपको बताता हूं धीरे धीरे हर चीज, है ना। आप मुझे एक बात बताओ कि पदों की संख्या यदि नौ है, नाइन है, जैसे हम अपने हाथ में बात करें, हमारे हाथ में उंगलियों की संख्या कितनी है, पांच है, फाइव है, अर्थात विषम और ऑड है। अब उंगलियों की संख्या चूंकि पांच है, विषम है, इसीलिए बीच में आपको एक उंगली दिखाई दे रही होगी, शायद ये वाली।
इस उंगली के इधर भी दो उंगली और इस उंगली के इधर भी दो उंगली है, है ना। इसीलिए पदों की संख्या विषम लेते हैं और लेते हैं, क्योंकि विषम होने पर ही बीच में एक पद और एक उंगली आती है। यदि सम होते तो बीच में दो पद अर्थात दो उंगली आती। हमको बीच में क्या चाहिए? एक पद। इसीलिए हिंदी में बोलें तो विषम और इंग्लिश में बोलें तो ऑड लेना जरूरी है, तभी आपकी ट्रिक लगती है। अब क्वेश्चन ये है यहाँ पे कि मुझे ये पता करना है कि टोटल पद जो है मेरे हाथ में सपोज पांच है, तो बीच में कौन सा पद है तीसरा? One two three, one two three. कैसे पता करते हैं बताता हूं मैं आपको। तो मध्य पद का स्थान अपने को पता करना पड़ेगा कि इसमें मध्य का जो पद है वो कौन से स्थान पर आकर बैठने वाला है, उसको पता करना, उसकी भी ट्रिक बता देता हूं। तो यहां जो मध्य पद मेरा होने वाला है, कैसे पता करना है? बोले टोटल जितने भी पद है उसमें एक आप जोड़ के दो का भाग दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में हाथ की उंगलियों वाला उदाहरण ले लो, पांच है, पांच और एक छह, छह बटे दो तीन आया, तीसरा आ गया। मान लो सात है तो सात और एक आठ, आठ बटे दो चार, मतलब सात है तो चौथा पद बीच में आएगा। नौ है तो नौ प्लस एक बटे दो मतलब दस बटे दो, और दस बटे दो मतलब पांचवा। तो यदि पदों की संख्या नौ है तो पांचवा पद बीच में आएगा। तो आपको वो कभी भी ये नहीं बोलेगा कि मध्य पद का मान दे रहा हूं, आपको ये समझना पड़ेगा कि टोटल पद नौ है तो पांचवा ही बीच में आएगा, ये अपने को मन से समझना पड़ेगा। क्लियर हो गई बात। टोटल यदि पद पांच है तो क्या करना, बोले सर एक जोड़ के आधा करना है। क्या करना, एक जोड़ना है और फिर आधा करना, पांच और एक छह, छह बटे दो तीन, वन एट करके और हाफ करना है। मान लो नौ की बजाय ग्यारह पद होते हैं, ग्यारह इलेवन, तो एक जोड़ते ग्यारह और एक बारह, और उसका आधा कर दो, हाफ कर दो, ग्यारह बटे दो छह, छठवां बीच में आएगा। ये वाला कंसेप्ट चलता है। तो यहां मैं समझ गया कि पांचवां पद मध्य में आएगा। अब जैसे ही मैंने देखा कि पांचवां पद मध्य में है, मैंने क्वेश्चन को पढ़ा तो मुझे उसकी जादूगरी समझ में आ गई कि आपने मुझे पांचवां पद दिया, अर्थात मैं समझ गया कि आपने पांचवां पद नहीं दिया, आपने मुझे मध्य पद दिया लेकिन बोला नहीं कि ये मध्य पद है। हमको समझने के लिए चैलेंज किया, पर हम समझ गए कि पांचवां पद ही मध्य पद है। और कितना दिया पांचवां पद? तीन दिया। ठीक है, तो यहां दो चीजों से मतलब होता है, एक मध्य पद का मान क्या है जो कि तीन है, और दूसरा होता है पदों की संख्या। फिर डायरेक्ट फंडा होता है जो मैं यहां आपके सामने लिखने वाला हूं, सभी पदों का गुणनफल। डायरेक्ट ट्रिक होता है सभी पदों का गुणनफल।
सभी पदों का गुणनफल, इंग्लिश में बोले तो प्रोडक्ट ऑफ ऑल टर्म्स, बराबर मध्य पद का मान, मतलब वैल्यू ऑफ मिडल टर्म, और घात में पदों की संख्या, पावर में नंबर ऑफ टर्म, पदों की संख्या। ये फंडा होता है। यदि आपको मध्य पद का मतलब मिड वैल्यू दे दे, नंबर ऑफ टर्म दे दे, पदों की संख्या दे दे, आप सीधा उसकी घात कर दो, खटाक से आंसर आ जाएगा। लेकिन कब? जब पदों की संख्या विषम हो। सभी बंदे मेरे समझ गए। अब फटाफट बता दो यहाँ पे मध्य पद का जो मान है, पांचवां पद ही मध्य पद है, कितना है? तीन है। और टोटल पदों की संख्या नंबर ऑफ टर्म कितना है? नौ है। तो तीन की घात नौ, अब ये तुमको याद होना चाहिए, उन्नीस हजार छह सौ तिरासी, उन्नीस हजार छह सौ तिरासी, one nine six eight three, ठीक है। तो कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, याद रखना। फंडा क्या है? सभी पदों का गुणनफल बराबर मध्य पद का मान घात में पदों की संख्या, product of all term equals to value of mid term to the power number of term, Hindi English दोनों। टोटल नंबर ऑफ टर्म तो डायरेक्ट देगा, जैसे बोला उसने नौ पदों का गुणनफल मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्म क्या है? नाइन। लेकिन मध्य पद का मान वो देगा नहीं, आपको पता करना पड़ेगा। कैसे पता करेंगे? बता दिया मध्य पद का मान, जितने भी total number of term N देवे, एक जोड़ के दो का भाग दे देना। सपोज यहाँ तीन है तो three plus one four, four upon two, four से टू कैंसिल करो टू, देख लो आप। यदि total number of term, term three है तो ये सेकंड नंबर यहां से आओ वन टू, यहां से आओ वन टू, ऐसा आता सीधा। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज को माइंड में रखें, आपको इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। तो फिर एक बार बता दो कि यदि पदों की संख्या विषम है तब हम मध्य पद कैसे पता करते हैं? बोले सर सिंपल सा तरीका है, मध्य पद का मान घात में पदों की संख्या, इंग्लिश में value of mid term to the power number of term. बोले मध्य पद का मान वो देगा? बोले हाँ देगा, परंतु बोलेगा नहीं कि ये मध्य पद का मान है। बोले फिर क्या बोलेगा? बोले कोई स्थान बोलेगा, बोले ये तीसरे पद का मान है या पांचवे का। बोले फिर हमको कैसे पता चलेगा? बोले फंडा है, टोटल जितने भी पदों का गुणा वो पूछेगा उसमें एक जोड़ के दो का भाग दे देंगे। सपोज उसने सत्रह, सेवनटीन पूछा कि सत्रह पदों का गुणनफल बताओ, find the product of seventeen term, तो अपन क्या करेंगे प्लस वन बाई टू, तो seventeen plus one eighteen, eighteen by two nine. तो यदि सत्रह पदों का गुणा पूछना होगा तो नौवें पद का मान देगा, seven total number of term seventeen है, उसका प्रोडक्ट पूछना होगा तो नाइन्थ टर्म की वैल्यू देगा। हमको समझ में आ गई चीज, है ना। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको आप हल्के में ना लें। नाउ हम लोग आगे बढ़ेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोलता है। बेहतरीन क्वेश्चन और ट्रिक के द्वारा हम इसको करने वाले हैं। कभी भी यदि आपको बोले कि एबीसीडी समांतर श्रेणी में है, समझना बात को, फिर मैं इसको हटा दूंगा।
यदि मुझे बोले कि ए बी सी डी किसमें है, एपी में है, <clears throat> तो मुझे ए बी सी डी के मान लेना चाहिए दो, तीन, चार और पांच। ट्रिक है, माइंड में रखना, किसके लिए ट्रिक है, एपी के लिए। <clears throat> ठीक है। बोले सर आपने एक क्यों नहीं लिया, तो <clears throat> मैंने एक फंडा पहले बताया, देन दोबारा बता रहा हूं। आप ध्यान रखना कि पहला पद मतलब ए जितना ले वो पदों के बीच में डिफरेंस उतना नहीं लेना। यदि मैं ए एक लेता तो एक और दो अंतर भी क्या आ जाता, एक, तीन, तीन में से दो गया एक आ रहा ना, तो पहला पद और पदों के बीच का अंतर अलग-अलग रखना चाहिए। ऐसा करने से ट्रिक के सक्सेस होने के चांस बढ़ जाते हैं, इसीलिए पहला पद एक हटा के मैंने दो कर दिया, इससे ट्रिक के सक्सेस होने के चांस बहुत हाई हो जाएंगे। तो आप वन टू थ्री की बजाय टू थ्री फोर लो और फिर आगे वो बोले तो टू थ्री फोर फाइव इस तरह से ले लिया करो। कोई बोले कि सर एचपी के लिए कोई फंडा है, <clears throat> बोले हाँ है। कभी भी बोले एबीसी तीन पद किसमें है, एचपी में, सीधे आप वैल्यू रख दो और ले लो दो तीन छः, टू थ्री सिक्स आप रख दो, जो भी वो पूछे उसमें काम हो जाएगा। इसी प्रकार यदि वो बोले कि एबीसी जो है हमारे जीपी में है, एबीसीडी, तो हमको क्या करना है, जीपी मतलब आर, रेशियो गुणा करने से बनता है, तो यहाँ एक ले लो, फिर दो, फिर चार और फिर आठ, ये आपकी जीपी हो जाएगी। ये जो मैंने बोर्ड पे लिखा है ये समझ लो कि इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनेगा। अब कोई जरूरी नहीं है एबीसीडी बोले, एक्स वाई जेड भी बोल सकता है, पी क्यू आर भी बोल सकता है, बट ये ट्रिक अपने दिमाग में रखना और सॉल्यूशन इसका देखने से उसका समझ में आ जाएगा। सबका पैटर्न एक जैसे ही होता है। मान एबीसीडी के मान आप रख लो और फिर वो जो बोले वहां ले जा ले जाके उन मानों, मानों को रख दो, प्लेस कर दो, फिल कर दो, फिनिश। ठीक है ना। अब हम लोग इसको देखते हैं और अपने क्वेश्चन पे आते हैं। ये तो अपन ने ओवरऑल बात की, क्योंकि अपना बात वही है ना कि लिमिटेड कंसेप्ट और अनलिमिटेड क्वेश्चन। क्वेश्चन भले एक देखा बट इस, इस कंसेप्ट से देखा कि बहुत सारे क्वेश्चन आप बना दोगे। तो यहां आपने जो हमारे सामने बात करी है वो जीपी की करी, तो फिलहाल में फिर हम एबीसीडी के जो मान लेने वाले हैं डेफिनेटली वो जीपी के अकॉर्डिंग लेने वाले हैं। तो फिर हम एक, दो, तीन और चार, sorry sorry for that, sorry extremely, है ना। तो हम क्या लेने वाले हैं, एक, दो, चार और आठ, एक, दो, चार और आठ, इस तरह से हम मानों को लेने वाले हैं। ओके, बस अब वो यदि जीपी के बजाय एपी बोलता तो दो तीन चार पांच, एचपी बोलता तो दो तीन छह ले लेते, बाकी की प्रोसेस सेम है। फिर आगे जो उन्होंने बोला चले चलो, तब आपने किसका मान पूछा? बोले आपने इसका मान पूछा, इसकी वैल्यू पूछी। बोले आप एबीसी के जो भी मान आपने जीपी बोला तो जीपी वाले रख दो, एपी बोला तो एपी वाले रख दो, एचपी बोला तो एचपी वाले रख दो, आंसर को आना पड़ेगा, कहाँ जाएगा वो गरीब, क्योंकि आपने इतने सारे तो उसके पीछे जाल फैला दिए, कितनी मेथड्स आपने अप्लाई कर दी, भाग ही नहीं सकता आपसे वो, है ना। आ जाओ ऑप्शन भी चेक कर लेंगे। तो A square plus B square plus C square, direct value रख रहा हूं मैं, ए मतलब एक, बी मतलब दो, सी मतलब तीन और डी मतलब चार। तो ए स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, सी मतलब चार का स्क्वायर, ये हो गया A square plus B square plus C square. फिर बी स्क्वायर मतलब यहां से शुरू कर दो, दो चार आठ, दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, समझते हैं, एक, दो का स्क्वायर, चार, ये क्या है सोलह, है ना, यहाँ दो का स्क्वायर चार, ये सोलह, और ये क्या है सिक्सटी फोर, चौंसठ, ठीक है ना। सोलह और चार बीस और एक इक्कीस, ट्वेंटी वन, यहाँ पे सोलह और चार बीस और एटी फोर चौरासी हो जाएगा। अब ऑप्शन को देखने से समझ में आ रहा है कि स्क्वायर, स्क्वायर में बदलना, स्क्वायर it means ये दोनों पार्ट को मुझे क्या बनाना, सेम बनाना। यहाँ ट्वेंटी वन है, यहाँ ट्वेंटी वन आ गया, ट्वेंटी वन का स्क्वायर हो जाएगा, इतनी अकल तो अपने में है। तो अब एटी फोर को तोड़ लो आप, तो एटी फोर को मैं टू से डिवाइड करता हूं, तो टू से डिवाइड करूंगा तो टू, ये आठ कितनी बार कटेगा, चार बार, और चार कटेगा दो बार, मतलब फोर्टी टू, ठीक है ना। तो सीधी बात है, यदि मुझे एक, एक बड़ी वस्तु एक छोटी वस्तु दोनों को बराबर करना, तो बड़ी को तोड़ के उसमें छोटा टुकड़ा निकाल के इधर कर दूंगा, दोनों बराबर हो जाएंगे। तो मैंने 84 में से 2 को स्प्लिट कर लिया, तोड़ लिया, और किसमें मिलाने वाला हूं मैं, 21 में। अब इन दोनों को मैं एक साथ रख देता हूं, तो शायद ये 42, ये भी 42 हो जाएगा। देन फाइनल आंसर 42 का स्क्वायर। आया समझ में? सपोज ये क्वेश्चन होता और बोलता कि ए बी सी डी समांतर में है, तो अपन यहाँ क्या रखते हैं, दो तीन चार पांच। बोलता है A B C H P में है, तो हम क्या रखते हैं, दो तीन छह, और क्वेश्चन बाकी सेम होता आगे, आंसर उसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाता। ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है, मतलब इतना शानदार क्वेश्चन है कि इस पे से आपको फायदा होने वाला है। बहुत चुन चुन के प्रश्न अपन ने रखे हैं, मतलब सिंपल और बहुत सारा ज्ञान देने वाले, बहुत सारा नॉलेज देने वाले हैं, है ना। चलो अच्छी बात है, आप लोग भी मेहनत करो ना, बेनिफिट मिलेगा। चलो अब यहाँ बैक टू बैक एक क्वेश्चन रख लिया ताकि अपने माइंड में कोई कंफ्यूजन हुए तो दूर हो जाए। यहां आपने हमको जो क्वेश्चन रखा, क्वेश्चन क्या बोल रहा है समझो।
यहां आपने एबीसीडी गुणोत्तर श्रेणी में हो ऐसा बोला, परंतु यहां से एक कहानी समझ में आ रही है कि एबीसी को कहां रखा, लॉग के अंदर। अब थोड़ी देर के लिए मेरी बात को सुनना, जैसे अभी हमने ट्रिक बनाई कि एबीसी कभी भी जीपी में बोले तो हम लोग एबीसी की जगह एक, दो और चार लेने वाले हैं, परंतु यहां एक, दो और चार लेंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। क्यों आ जाएगी? फॉर सपोज जैसे लॉग के अंदर क्या है, ए, एन को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, लॉग के अंदर बी और लॉग के अंदर सी। अब आपने लिख तो लिया ए के प्लेस पे एक, फिर दो और फिर चार, लेकिन यहां जाके आपकी गाड़ी रुक जाएगी। लॉग वन की वैल्यू तो मालूम है जीरो, बट लॉग टू और लॉग फोर की वैल्यू मालूम नहीं है। मतलब यहां हमें यह समझना पड़ेगा कि ए का मान, बी का मान और सी का मान मैं इस तरह से लूं कि उनकी लॉग की वैल्यू भी मुझे मालूम हो, ये मुझे समझना पड़ेगा। एक दो चार करेक्ट है, ऐसा नहीं है, बट मुझे नहीं मालूम है ना, मेरी प्रॉब्लम है, दुनिया की थोड़ी ना, मेरी प्रॉब्लम है। तो ऐसी स्थिति में कभी भी एबीसी जीपी में बोले और आगे जाके वो एबीसी जीपी, अ, लॉग के अंदर नजर आए, उस केस में आपको एबीसी के जगह ऐसे मान कंसीडर करना है, ऐसी वैल्यू कंसीडर करना है कि उसके लॉग की वैल्यू आपको पता हो। बोले सर वो कौन से मान हो सकते हैं, आ जाओ दिखाता हूं। तो कभी भी जब ऐसा केस आए, बोले एबीसी जीपी में है और आगे जाके मुझे वो किस में दिखाई दे, लॉग में, तब मुझे ए, बी और सी की जगह दस, सौ, एक हजार, टेन, हंड्रेड और थाउजेंड लेना। क्यों? क्योंकि लॉग टेन मैं जानता हूं वन, लॉग हंड्रेड टू और लॉग थाउजेंड थ्री, मुझे इसके लॉग की वैल्यू मालूम है, तो मुझे यहां दिखाई दे रहा। साथ में एक और चीज है, वो यहां इसकी पावर एन करने का बोल रहा है, नो प्रॉब्लम, जैसा जैसा वो बोलते जाएगा मैं आगे चलते जाऊंगा। तो इसकी पावर भी मैं एन कर देता हूं, इसकी पावर भी मैं एन कर देता हूं, इसकी पावर भी मैं एन। बोले सर क्यों कर रहे हो आप ऐसा? बोले बच्चा इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे उसके जैसा बनाना है। फिर बोल रहा कि आप इसका लॉग ले लो, पहले तो आप एक सीरीज ले जो जीपी में है, ले लिया एबीसी, फिर बोल रहा उसकी पावर में एन कर दो, घात में एन कर दो, बोले कर दिया। देन उसके बाद सबका लॉग ले लो, बोले ले लेते हैं। अब लॉग ले लो, तो log ten to the power n, log hundred to the power n Log thousand to the power n, देखते हैं क्या निकल के आता है। आप एक बात बताओ, ये तो टेन में है, क्या हंड्रेड को टेन की पावर टू लिख सकते हैं, थाउजेंड को टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं, है ना। आ जाओ, तो यहाँ लॉग के अंदर ten to the power nine, यहाँ लॉग के अंदर हंड्रेड मतलब जितनी जीरो उतनी घात उतनी पावर, तो दस की घात दो। अब यहाँ ten to the power two लिखूंगा और ये एन ऑलरेडी पावर मतलब घात में है, तो घात और घात के बीच में गुणा, पावर और पावर में इंटू ही होता है। ऐसे ही यहाँ दस की घात तीन निकलेगा और एन है तीन गुणा एन तीन एन हो जाएगा। तो यहाँ log ten to the power three n हो जाएगा। वो देखते हैं किस्सा कहाँ पहुंचता है। ये एन आगे, ये एन भी आगे और ये एन भी आगे हो जाएगा। तो यहां क्या होने वाला है, n into log ten, two n into log ten, three n into log ten. Log ten की वैल्यू सभी बंदों को मालूम है, one, n into one, two n into one, जहां जहां लॉग टेन था वहां वहां मैं वन लिखते जा रहा हूं। तो यहां एन, यहां टू एन, यहां थ्री एन, आप इजीली कह सकते हो कि ये एपी है। आप देखो टू एन में से one n minus n, three n minus two n, n difference same है, it means ये क्या है, एपी है। कितना सिंपल। तो कभी भी बोले एबीसी जीपी में है और फिर एबीसी का क्या ले ले वो लॉग, तो फिर एबीसी वन टू फोर नहीं लेना, फिर लेना ten, hundred, thousand. It means ten या टेन की पावर को पकड़ लेना, because of उसकी वैल्यू मुझे मालूम है। तो हमें अपने माइंड की जो खिड़कियां हैं उनको खुला रखना है। मैथमेटिक्स मतलब थिंकिंग पावर डेवलप करना, बार बार यही बात बोली गई है। सोचना है, ज्यादा से ज्यादा सोचना है, वो और खूब इजी होते जाएगा, है ना। आओ, कितना बढ़िया क्वेश्चन आपने देखा, तो आपको समझ में आ गया कि ये सीरीज कौन सी थी। देन डेफिनेटली ये जो सीरीज है वो कौन सी, एपी। क्या क्वेश्चन था, if ABC are in GP then find the value for particular. Okay okay बच्चा आ जाओ, तो आगे की कहानी कहो भाई। अरे वाह, मस्त क्वेश्चन है ना। <laughs> अब बड़ा डरावना क्वेश्चन है, बोले कुछ तो भी यार समझ में नहीं आ रहा, कुछ नहीं है। आओ देखो क्या है, zero point one two three two three two three dash dash up to infinite. मतलब यहां एक पॉइंट नोट करना है वन रिपीट नहीं हो रहा है, वन को छोड़ के बाकी जो टू और थ्री है उनका रिपीटेशन स्टार्ट हो गया है। यदि रिपीटेशन स्टार्ट हो गया है तो हम इसको इस तरह से लिखते हैं। क्वेश्चन को लिखने का यह भी तरीका होता है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है और क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है। टू लिख दिया, थ्री लिख दिया, उसके ऊपर बिंदु लगा दिया, इस तरह से डॉट लगा दिया, इनको कहते हैं बार। क्वेश्चन के पूछने के दोनों उसके तरीके हैं, ऐसे भी क्वेश्चन पूछेगा ना ऐसे भी क्वेश्चन पूछेगा, है ना। Find the nearest rational number, है ना, निकटतम परिमेय संख्या बताओ, परिमेय संख्या के रूप में लिखो या इसका मान पूछो, किसे भी पूछ सकता है आपको, तो सॉल्यूशन तो सेम ही रहता है। चलो अब जब हम इसकी ट्रिक पता करते हैं, बहुत सिंपल ट्रिक मैं आपके सामने रखता हूं, कुछ नहीं करना आपको, लिख लो वन ट्वेंटी थ्री, भूल जाओ पहले तो। फिर इसके बाद में आप ऐसा नंबर देखो जिसके ऊपर ये डॉट नहीं है, मतलब जो रिपीट नहीं हो रहा उसको माइनस करना है। जैसे वन रिपीट नहीं हो रहा, वन को माइनस करना, डायरेक्ट ट्रिक है, है ना। अब बोले सर यहाँ सभी पे डॉट होता तो कोई सारे रिपीट होते, बोले कुछ भी माइनस नहीं करते। बोले यहाँ सर टू पे भी डॉट नहीं होता, सिर्फ थ्री रिपीट होता, फिर वहां माइनस में वन ना लिख के माइनस में ट्वेल्व लिख देते, मतलब जो रिपीट नहीं हो रहा वो माइनस में लिख दो। देन उसके बाद में फिर नीचे क्या लिखना, जो जो नंबर रिपीट हो रहे हैं, जैसे टू रिपीट हो रहा उसके ऊपर डॉट है नाइन, ये भी रिपीट हो रहा नाइन, जो रिपीट नहीं हो रहा उसका जीरो। जैसे दोनों जगह से डॉट हटेंगे, दो बार नाइन और इस पे डॉट है ही नहीं, बार है ही नहीं, इट मीन्स जीरो। मतलब जो नंबर रिपीट हो रहे हैं उनका रिपीटेशन खत्म करने के लिए नाइन नाइन, और जो रिपीट नहीं हो रहा उसके लिए जीरो। तो यहाँ क्या होने वाला है, one twenty two upon nine nine zero, definitely cancel भी हो सकता है, but that is not our target, वो हमारा टारगेट नहीं है, है ना। इसको एक और तरह से मैं बता देता हूं एक्स्ट्रा करके, सिंपल है। सपोज आपका ये क्वेश्चन होता जीरो पॉइंट टू थ्री बार, है ना, टू और थ्री दोनों रिपीट है, वन मैंने लिए ही नहीं, तो आप क्या बोलते हैं ट्वेंटी थ्री, बोले ऐसा कोई नंबर जो रिपीट नहीं हो रहा, बोले नहीं, टू थ्री टू थ्री रिपीट है, दोनों पे डॉट लगा बार लगा, बोले माइनस, बोले फिर माइनस कुछ भी नहीं होगा, बोले बाहर हटेंगे तो नाइन नाइन लग जाएगा, बोले जीरो, बोले जीरो तब लगता जब ऐसा नंबर आता जो रिपीट नहीं हो रहा। तो यदि कोई नंबर ऐसा है जो रिपीट नहीं हो रहा वो ऊपर से माइनस होता है और उसके अगेंस्ट नीचे जीरो लगता है। यदि कोई ऐसा नंबर नहीं है तो ना तो ऊपर से कुछ माइनस होगा ना ही नाइन नाइन पे जीरो लगेगा, और इस तरह आपका आंसर आ जाएगा। कितना सिंपल अपन ने करके उसको रखा है, है ना। तो एक परिमेय संख्या भी पूछ सकता है या इसका मान क्या है ये भी पूछ सकता है। Find the rational number और और evaluate the value for particular question, ऐसे भी पूछ सकता है। हिंदी इंग्लिश सिंपल है, मैथ्स के अंदर कोई दिक्कत नहीं है ना। आ जाओ, तो दोनों मीडियम को अपन लेके चल रहे हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी सारे बच्चे डाउट में पूछते हैं, इसीलिए मैंने जानबूझ के इसको लिया है। हालांकि हमने क्लास में भी कर लिया है, बट इंपॉर्टेंट इतना है कि दोबारा लेने का मन हुआ और सेम टू सेम मैंने लिया। यहाँ कुछ ऑप्शन है, उनमें से कौन सा ऑप्शन, कौन सा विकल्प करेक्ट है ये हम लोगों को बताना है। आओ देखो, पता चलेगा ना, धीरे धीरे अपन समझेंगे। तो लगभग ऑलमोस्ट अपन ने जो इसका बेसिक है वो माइंड में लेके ही चले हैं। सबसे पहली बात बोलिए, एक्स वाई जेड गुणोत्तर श्रेणी में हो तो कभी भी बोलेगा एक्स वाई जेड गुणोत्तर श्रेणी में है तो हम नॉर्मली एक दो चार ही लेते हैं। एक्स वाई जेड की जगह दस या सौ या एक हजार कब लेते हैं? जब यहाँ लॉग में एक्स वाई जेड दिखाई देता, बट लॉग में एक्स वाई जेड नहीं ए बी सी दिखाई दे रहा, तो मुझे उससे क्या लेना देना। नंबर वन। नंबर टू, यहां आपने एक और इक्वेशन दिया है, क्यों दिया है समझते हैं। A to the power x, B to the power y और c to the power z। ये इसलिए दिया है बच्चा लोगों, आप यहां देखो इस ऑप्शन को, यदि मुझे पता करना है कि ये करेक्ट है, मतलब ट्रू है कि फॉल्स है, तो मुझे ए, बी और सी की वैल्यू पता होना चाहिए। यहाँ भी मुझे ए बी सी की वैल्यू और यहाँ भी मुझे ए बी सी की वैल्यू लग रही है, मतलब मुझे ऑप्शन कौन सा करेक्ट है ये यदि पता करना है तो मुझे वैल्यू चाहिए ए, बी और सी की, और आपने मुझे ट्रिक के हेल्प से वैल्यू दी है एक्स वाई जेड की, तो ये वाला समीकरण, ये वाला इक्वेशन इसलिए दिया है कि आप एक्स वाई और जेड की हेल्प से किसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लें, ए बी सी। बहुत सिंपल है, ट्रिक से बता रहा हूं। आ जाओ, एक्स वाई जेड बता दो, एक्स क्या है वन, वाई क्या है टू और जेड क्या है फोर। समझना, बहुत सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूं, बहुत सिंपल। आपको कभी भी यदि जैसे यहाँ एबीसी किसमें, बेस में, आधार में है, आपको आधार पता करना हो, सबसे पहले आप उस आधार, इट मीन्स उस बेस के पास में जाओ जिसकी पावर, इट मीन्स जिसकी घात सबसे बड़ी है। तो बताओ सबसे बड़ी जो घात पावर है वो किसकी है, सी की है। कुछ ना करो, सीधे उसकी जगह दो रख दो आप तो बस। किसकी जगह दो रखना, किस बेस की जगह दो रखना, जिसकी घात सबसे बड़ी है, ठीक है। इसका उल्टा भी है, कैसे, यदि एक दो चार बेस में होता रही है, पावर कहां होती है, एबीसी पावर में होती, तो फिर हम क्या करते हैं, कौन सी पावर रखते हैं, जिसका बेस मतलब आधार बड़ा है उसकी घात में दो रख दो। सिंपल सा फंडा है, ठीक है। तो बताओ यहां ए की पावर वन है, छोटी है, बी की पावर टू है, उससे बड़ी है, सी की पावर फोर है, उससे बड़ी है। सबसे बड़ी पावर किसकी, सी की। जिसकी पावर सबसे बड़ी उसका बेस सबसे छोटा लेना है, है ना, क्योंकि एक बड़ी और एक छोटी चीज लेंगे तभी तो तीनों बराबर होगी ना। तो जहां सी है वहां मैं क्या ले लूं, टू ले लेता हूं, two to the power four.
और टू टू दी पावर फोर को मैं क्या कहने वाला हूं, सिक्सटीन। अब जब मुझे ये पता चल गया सी की फाइनल वैल्यू सिक्सटीन, तो एग्जैक्टली मैं अपोजिट उल्टा सोचूंगा कि मैं बी के प्लेस पे बी की जगह क्या रख दूं ताकि उसकी घात चार, मतलब उसकी घात दो करने पर सोलह आ जाए, तो बी की जगह चार ही रखना पड़ेगा, क्योंकि चार की घात दो करने पर क्या होता है, सोलह अपने आप आ गया बी। ऐसे ही मुझे यहाँ समझ में आएगा कि यहाँ भी मुझे सोलह लाना, तो इसकी जगह क्या रख दूं ताकि उसकी घात एक करने पर सोलह, बोले सोलह रखना पड़ेगा, सोलह की घात एक करेंगे तभी सोलह आएगा, बाकी तो आएगा ही नहीं। तो ट्रिक है ये। तो बताओ अपन ने एबीसी मतलब आधार को कैसे सेट किया, सर बहुत सिंपल है, समझ में आ गया। जिसकी घात सबसे बड़ी रहेगी ना उसके आधार को सर हम दो रख देंगे। कि इसका उल्टा सर आपने बोला था, एक बार और बोल दो, उल्टा ये बोला, जैसे यहाँ आपको क्या दी हुई है घातें, मान लो ये घातें कहाँ आ जाए आधार में, तो फिर आधार दिया है, आधार देगा तो फिर घात पता करना, तो वही बोलना जो सबसे बड़ा है उसका साथी सबसे छोटा और वो दो, खत्म किस्सा है ना। आ जाओ, अब यहां पे मैं एक एक ऑप्शन को आपके सामने रखता हूं और आप भी मुझे जवाब देते जाना। जैसे फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसकी बात कर लेते हैं अपन, क्या है, लॉग ए बेस बी बराबर लॉग बी बेस सी, है ना। ए की वैल्यू क्या आई यहां पे बताओ, सिक्सटीन, ए आया सिक्सटीन, बी आया फोर और सी तो हमने ही लिया था टू, ठीक है ना। तो लॉग ए बेस बी, तो ए है सिक्सटीन और बी आया फोर, बी क्या है, बोले सर बी फोर है और सी टू है। अब ये लॉग मैंने पढ़ाया है, चार की कितनी घात कर दूं ताकि सोलह हो जाए, चार की घात दो, फोर की पावर टू। सेम ऐसे ही दो की कितनी घात कर दूं ताकि चार हो जाए, टू टू दी पावर टू, तो टू इक्वल्स टू टू। बताओ ये बात सही है? जहां भी एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू सेम हो जाए, कहना कि वो वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। समझना बात को। अब बाकी सारे ऑप्शन आपके रॉन्ग होने वाले हैं। क्यों रॉन्ग होने वाले हैं देखो आप, बाकी क्या रॉन्ग होने वाला है देखो आप यहाँ पे लॉग ए बेस बी, देखो यहाँ लॉग ए बेस बी है, इसकी वैल्यू क्या है टू, और यहाँ लॉग बी बेस सी है और इसने लॉग सी बेस बी कर दिया तो इसकी वैल्यू वन बाय टू हो जाएगी जो इक्वल नहीं होगा। ऐसे ही यहाँ लॉग ए बेस बी का बी बेस ए कर दिया तो ये वन बाय टू आएगा, वन बाय टू और टू इक्वल नहीं है। आप भी उसको कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फर्स्ट वाला। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। आप चीज को अच्छे से सुनना, एक बार में प्रॉब्लम आए आप अगेन रिपीट करके उसको देखो, बट आप इसको हल्के में ना लेवे। इतने सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मैंने आपको इस लेक्चर में बताए हैं कि यदि आपने इनको माइंड में रखा तो निश्चित रूप से आपका बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, बहुत बड़ा फायदा। आ जाओ, उस अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल ज्ञात कीजिए जिसका चौथा पद दो बटे तीन और सातवां पद दो बटे इक्यासी हो। Find the Sum of infinite GP है ना, whose third term is two by three and seventh term is two by eighty one. Okay, now हम लोग देखते हैं, आ जाओ। तो यहाँ एक इनफाइनाइट जीपी की बात की है, उसका योगफल पूछा है, जिसका चौथा पद फोर्थ टर्म दिया है और सातवां पद भी दिया है। इस तरह का क्वेश्चन मैंने नहीं लिया था, तो सारे कंसेप्ट यहाँ डाल दिए। यहाँ दो समीकरण भी बन जाएगी, इट मीन्स दो इक्वेशन वाली प्रैक्टिस भी हो जाएगी, और अनंत गुणोत्तर श्रेणी मतलब इनफाइनाइट जीपी का फार्मूला लग जाएगा। ऑलमोस्ट सारे कंसेप्ट मैंने कवर कर लिए, है ना। तो सबसे पहले चौथा पद बोला, चौथा पद इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, चौथे पद को टी फोर कितना बोला, two by three, two by three. तो यदि पद चौथा है, फोर्थ है, तो आर की घात तीन होती है, सभी मेरे बच्चे जानते हैं। ठीक ऐसे कैसे ही आपने सातवां पद बोला, इट मीन्स टी सेवन बोला, कितना बोला, दो बटे इक्यासी बोला। अब पद यदि सातवां है तो घात क्या होगी, छह, और मान तो टू अपॉन एटी वन है ही। समीकरण नंबर दो हो गया, ठीक है, ओके। अब यहां यदि हम आगे बढ़े तो हमको कभी भी दो समीकरण दो इक्वेशन दिए हैं तो दो अज्ञात मान ज्ञात करते हैं, दो अनोन वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। निश्चित रूप से वहां दो अज्ञात मान जो है वो एक ए और एक आर है। तो मैं समीकरण जो आपका दो है उसमें एक का भाग दे देता हूं, इट मीन्स ए आर का जो पावर सिक्स है उसमें किसका भाग दे दूं, A R to the power three, है ना, L H S upon L H S और R H S upon R H S, two upon eighty one oblique कर देता हूं मैं टू अपॉन थ्री। क्या किया, तो जो समीकरण नंबर आपका कौन सा था दो, उसको डिवाइड किससे कर दिया, एक से। सिंपल, आ जाओ। तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा और आर की घात ऊपर छह है नीचे तीन है, ये ऊपर चला जाएगा आपका छह, तो R to the power six है माइनस थ्री हो जाएगा। यहां ऊपर दो बटे इक्यासी है, ये भाग जब गुणा में बदलेगा तो दो बटे तीन, तीन बटे दो हो जाएगा, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, दो बटे तीन पलट के तीन बटे दो हो गया, और तीन से जो आपका इक्यासी है वो सत्ताईस बार कैंसिल हो जाएगा। तो यहां आर की घात तीन हो जाएगी और आर की घात तीन बराबर क्या होगा यहाँ पे एक बटे सत्ताईस, सॉरी एक बटे सत्ताईस है ना, <coughs> तो वन अपॉन ट्वेंटी सेवन। अब हमको मालूम है आर की वैल्यू पता करना है तो आर की घात तीन है तो उधर भी मुझे घात तीन बनानी पड़ेगी, तो एक बटे तीन की घात तीन है, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा। ऐसे करके आर की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, एक बटे तीन। ध्यान रखना अपने को दो बोर्ड यूज करना पड़ेगा, है ना, तभी जाके एक क्वेश्चन बन पाएगा। तो यहाँ पे आर की जो घात हो गई, आर का जो मान हो गया एक बटे तीन हो गया, इस आर का मान अपन समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। कलर चेंज कर लेते हैं तो थोड़ा सेपरेट दिख जाए वो अलग से। तो समीकरण नंबर एक ये है, यहाँ आर की जगह मैं एक बटे तीन लेने वाला हूं। तो समीकरण नंबर जो मेरा एक है उसमें मैं आर की प्लेस पे एक बटे तीन लिखने वाला हूं, आर के प्लेस पे मैं एक बटे तीन लिखने वाला हूं, है ना। मतलब यहां पे ए गुणा एक बटे तीन की घात तीन, ए एक बटे तीन की घात तीन बराबर दो बटे तीन, है ना। तो ए बराबर दो बटे तीन और ये एक बटे तीन पलट के उधर जाएगा तो तीन बटे एक, तीन बटे एक और तीन बटे एक, ऐसा करके, है ना। तो तीन से तीन आपका कैंसिल हो जाएगा, तीन तिया नौ, नौ दुआ अठारह, तो ऐसे ए का मान कितना आ जाएगा अठारह। समझ लो आप यहाँ पे, मुझे इसको क्लियर करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है। तो बताओ, हमने उन्होंने दो पदों के मान दिए, एक किस पद का मान दिया, चौथे पद का मान मतलब ए आर की घात तीन का मान, एक सातवें पद का मान मतलब ए आर की घात छह का मान। और हमसे क्या पूछा फिर, सातवां पद, ये सातवां पद भी दिया, अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल पूछा। तो याद रखना ए कितना आया अठारह और आर आया एक बटे तीन। तो दोनों समीकरण को देने का जो मकसद है वो खत्म हो गया। याद रखो आर एक बटे तीन और ए आया अठारह, ठीक है। तो आर कितना आया अपन ने निकाला तो, सॉरी आर कितना आया बताओ मुझे, एक बटे तीन, एंड जो ए आया था वो कितना आया अठारह। बस दोनों समीकरण मतलब दोनों इक्वेशन का जो टारगेट है वो खत्म हो गया। अब अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल पूछा मतलब एस अनंत पूछा। एस अनंत का फार्मूला पूरी टीम को मालूम है अपने कि एस अनंत का फार्मूला होता क्या है अनंत गुणोत्तर श्रेणी। तो एस अनंत होता है ए बटे वन माइनस आर. बस आप मान रख दीजिए, वैल्यू फिल कर दीजिए, आंसर तो आ जाएगा खटाखट, है ना। आ जाओ बताओ फटाफट। तो बोलो यहाँ पे ए कितना आया, ए का मान कितना है, तो बोले सर ए तो अठारह है, वन माइनस are के सर एक बटे तीन है, ये रख दीजिए। तो यहाँ ये आर आ गया और यहाँ इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो तीन का गुणा एक में करो, तीन एकम तीन माइनस एक बटे तीन, है ना। यहां हम लोग आगे चलते हैं तो अठारह ऑब्लिक दो बटे तीन, है ना, तीन में से एक कम किया दो बटे तीन, तो यहां पे अठारह गुणा तीन बटे दो, पलट के तीन बटे दो हो जाएगा। दो से अठारह कितनी बार, नौ बार कैंसिल होगा। नौ गुणा तीन बोलोगे तो ट्वेंटी सेवन, मतलब सत्ताईस आएगा। तो इस क्वेश्चन में हमने फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूं, दो पूछा क्या था, अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल पूछा था, जो मैंने अभी यहां बताया। अनंत गुणोत्तर श्रेणी के योगफल का फार्मूला देखें तो वो है A upon one minus R, मतलब एक तो हमको ए की वैल्यू लगेगी और एक आर की लगेगी, और ए और आर की वैल्यू पता करने के लिए उन्होंने दो समीकरण दिए। पहला समीकरण दिया चौथा पद दो बटे तीन, fourth term two by three, सातवां पद दो बटे इक्यासी, seventh term two upon eighty one. हमने दोनों समीकरणों को हल किया, सॉल्व किया और ए और आर की वैल्यू निकाल ली। ए और आर की वैल्यू को लाके यहाँ प्लेस कर दिया, हमको इनफाइनाइट टर्म अनंत गुणोत्तर श्रेणी का योगफल पता चल गया, है ना। ओके, अब लास्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। वो लास्ट क्वेश्चन को हम थोड़ा अलग ही तरीके से देखने वाले हैं। नॉर्मल तरीका तो मैंने आपको सिखा रखा है, बट वो नॉर्मल तरीका यहाँ उससे भी ज्यादा सरल तरीका आपको मैं बताने वाला हूं। देखो एक बटे दो और आठ बटे नौ बोलता है इनके बीच में चार गुणोत्तर माध्य है। Suppose G one, G two, G three and G four, ये चार गुणोत्तर माध्य आपने ऐसा बोल दिया, ठीक है। तो यहां से यहां तक गुणोत्तर माध्यों की संख्या मतलब एम का जो मान है वो कितना है, चार। सभी जानते हैं ये पहला पद है इसको अपन ए बोलते हैं, ये आखिरी पद है इसको अपन बी भी बोलते हैं और एल भी बोलते हैं। तो चार गुणोत्तर माध्यों का गुणनफल पूछा है। अब इसकी लंबी मेथड तो आप जानते हो कि हम लोग क्या करें, आर की वैल्यू निकालें, आर बराबर B by A to the power one upon N plus one, फिर उससे अपन जाएं। पर मैं आपको एक बेहतरीन मेथड बता रहा हूं, आप ध्यान में रखना। एक बात बता दो मुझे, जल्दी से बताओ कि आपको पूछा तो यही है ना, बोले हाँ सर यही पूछा। बोले जी वन पूछा, इंटू जी टू पूछा, इंटू जी थ्री पूछा, इंटू जी फोर, आपको इसी की वैल्यू पूछी? बोले हाँ इसी की वैल्यू पूछी। बोले यार आप लोगों के फंडा पता, बोले कौन सा, कि चाहे गुणोत्तर श्रेणी हो चाहे समांतर श्रेणी हो, फंडा लगता है कि प्रथम और अंत से समान दूरी, जैसे जी वन, जी वन जो है यहां से कौन सा, इस साइड से पहले से दूसरा, और ये आखिरी से कौन सा दूसरा। तो यदि जी वन और जी फोर को आप एक साथ लिख दो तो इनका गुणा पहले पद और आखिरी पद के गुणा के बराबर ही आएगा। ठीक ऐसी की ऐसी कहानी है जी टू की और जी थ्री है, G two one two three इधर से तीसरा, वन टू थ्री इधर से तीसरा। तो यदि आप जी टू और इंटू जी थ्री लिख दो तो इसको भी पहले पद और आखिरी पद के गुणा के बराबर आएगा, फटाफट काम चल जाएगा। और हम जानते हैं गुणा में आप आगे पीछे लिख भी दो तो फर्क पड़ने वाला नहीं। तो यदि बीच में प-, माध्यों की संख्या सम है, इट मीन्स इवन है, और उनका गुणनफल पूछे तो क्यों डरना भाई, फर्स्ट और लास्ट का इंटू कर दो और जितनी बार है उनका गुणा करते जाओ, पेयर बनाते जाओ, A into B, A into B, A into B लिखते जाओ, खत्म किस क्लियर। तो अब आपको पता है ए इंटू बी क्या होने वाला है, बोले ए मतलब वन बाय टू, इंटू बी क्या है एट अपॉन नाइन, फिर अगेन वही वन बाय टू और एट अपॉन नाइन। कितना सिंपल हो गया क्वेश्चन, बेहद बेहद सिंपल हो गया है ना। आ जाओ, कितना सिंपल हो गया। अब यहाँ पे टू से एट को फोर टाइम कैंसिल कर दो, टू से एट को फोर टाइम कैंसिल कर दो, four into four sixty nine into nine eighty one, sixteen upon eighty one. Simple यार, वेरी सिंपल। तो कभी भी बीच में गुणोत्तर माध्य दे दे रहे, बोले सबका गुणा पूछो, बोले कोई दिक्कत नहीं ना, माध्य है तो बीच वाले पद ए गुणा बी कर लो, इधर से पहला इधर से पहला हटाया ए गुणा बी लिखा, फिर अंदर आया फिर अंदर आया हटाया ए गुणा बी लिखा, और है तो और हटाओ, मतलब जितनी बार है उतनी बार ए बी लिखते जाओ। जैसे यहाँ कितने माध्य थे चार, तो कितने जोड़े बने दो बार, ए बी को दो बार लिखना पड़ा, छह होता तो ए बी को तीन बार लिखते, समझ में आया, दस होता तो ए बी को पांच बार लिखते, जितने जोड़े ए बी ए बी लिखते जाओ, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। बोले सर यदि पदों की संख्या विषम होती, जैसे यहाँ वो माध्यों की संख्या विषम होती, जैसे चार या तीन होते, बोले वो तो बहुत आसान हो जाता, बहुत ज्यादा आसान। सेंटर वाला मतलब ये क्या कर लो, ये वाला और ये वाला ले लो और बीच का वर्गमूल ले लो सीधा, वो और ज्यादा इजी हो जाता, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। ठीक है, तो ये जो ट्रिक है मैंने आपके सामने रखी और खूब अच्छे से समझा, इस तरीके से आपने समझा भी नहीं होगा। बाकी मेथड जो अपन ने देखी लंबी चौड़ी विधि है, फिर आपको एक छोटी वाली विधि से मैंने परिचय कराया, उम्मीद है आपको इसका लाभ मिलेगा। अब मैं नया चैप्टर होपफुली सांख्यिकी स्टेटिस्टिक्स लेके आऊँगा, उसमें भी जो थ्योरेटिकल पोर्शन है जिसको हम आसानी के साथ में कवर कर सकते हैं, लंबे और लेंदी क्वेश्चन देखने का तो समय है नहीं, छोटे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, और जिनके आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, जिनसे हमारे कंसेप्ट और स्ट्रांग होंगे, हम ऐसे क्वेश्चन देखें, उसी से हमारा फायदा भी होने वाला बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो उम्मीद करूंगा आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, है ना। आप अपने साथियों को भी इसका लाभ देवें, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बच्चों का फायदा मिले, यही MGCI टीम का पर्पस है। धन्यवाद, नमस्कार।